नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 29 अक्टूबर, दिन रविवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। BPSC ने जारी किया सड़सठवीं का फाइनल रिजल्ट, ये बने स्टेट टॉपर। राज्य के 117 नहरों का होगा जीर्णोद्धार और 16 का होगा विस्तार। मतदाता सूची या मतदाता पहचान पत्र में हुई गड़बड़ी को लेकर आज यहां करें संपर्क। बिहार में अपराधियों की जिलावार कुंडली होगी तैयार। विश्व कप 2023 के 29वें मैच में भारत का सामना आज होगा इंग्लैंड से। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। रेलवे में 46 पदों पर निकली भर्ती, इस दिन तक करे आवेदन। दक्षिणी रेलवे ने स्पोर्ट्स कोटा के तहत स्पोर्ट्स पर्सन से 46 पदों के लिए आवेदन मांगे हैं। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह रेलवे भर्ती सेल की आधिकारिक site R R C M A S dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 27 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो लेवल एक पदों पर आवेदनकर्ता के लिए शैक्षणिक योग्यता दसवीं या आईटीआई पास रखी गई है। लेवल दो एवं लेवल तीन के पदों पर आवेदनकर्ता के लिए शैक्षणिक योग्यता बारहवीं पास रखी गई है एवं लेवल चार व पांच के पदों पर आवेदनकर्ता के लिए शैक्षणिक योग्यता ग्रेजुएट पास रखी गई है। इसके साथ ही आवेदनकर्ता स्पोर्ट्समैन होना भी अनिवार्य है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए इच्छुक आवेदक एक बार जारी किए गए अधिसूचना को जरूर देख ले। BPSC ने जारी किया सड़सठवीं का फाइनल रिजल्ट, टॉप 10 में छह लड़कियां। बीते दिन बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से BPSC सड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है, जिसके तहत इस परीक्षा में कुल सात सौ निन्यानवे स्टूडेंट के द्वारा सफलता हासिल की गई है। ऐसे में वो छात्र जो इस परीक्षा में शामिल हुए थे और अपना रिजल्ट देखना चाहते हैं वह BPSC की आधिकारिक वेबसाइट W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर देख सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस परीक्षा में राज्य भर में पहले स्थान पर Aman Anand आए हैं, तो वहीं दूसरे स्थान पर निकिता कुमारी और तीसरे स्थान पर अंकिता चौधरी आई हैं। चौथे स्थान पर खालिद हयात और पांचवें स्थान पर ऋषभ आनंद रहे। मालूम हो कि टॉप 10 में छह लड़कियों के नाम शामिल हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि BPSC सड़सठवीं मुख्य परीक्षा का आयोजन 29 से 31 दिसंबर 2022 को आयोजित किया गया था, जिसमें कुल ग्यारह हजार छह सौ सात अभ्यर्थी शामिल हुए थे। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे बुद्ध स्मृति पार्क के बारे में। बुद्ध स्मृति पार्क को भगवान बुद्ध के दो हजार पाँच सौ चौवनवें जन्मदिन के उपलक्ष्य में बिहार सरकार द्वारा विकसित किया गया था। यह 22 एकड़ के विशाल क्षेत्र में फैला एक शहरी नखलिस्तान है। पार्क का मुख्य आकर्षण दलाई लामा द्वारा लगाए गए दो बोधि वृक्ष है, जिनके बगल में भगवान बुद्ध की एक मूर्ति है। इसे बुद्ध मेमोरियल पार्क के रूप में भी जाना जाता है। यह महावीर मंदिर के सामने पटना जंक्शन के पास फ्रेजर रोड पर स्थित है।
भगवान बुद्ध के जीवन और शिक्षाओं को उजागर करने के उद्देश्य से बहुउद्देशीय पार्क में पाटलिपुत्र करुणा स्तूप, एक ध्यान केंद्र, बौद्ध धर्म पर कई पुस्तकों वाला एक पुस्तकालय एवं संग्रहालय और साथ ही यादों का पार्क शामिल है। 200 फीट ऊंचा पाटलिपुत्र करुणा स्तूप एक गोलाकार संरचना है जो पार्क की सबसे प्रमुख विशेषता है। इसमें कई प्रवेश द्वार है और कांच के घेरे में भगवान बुद्ध का एक अवशेष है जो vaishali से खोदे गए आठ मूल अवशेषों में से एक है। परम पावन दलाई लामा और थाईलैंड, म्यांमार, जापान, दक्षिण कोरिया और श्रीलंका के कई भिक्षुओं द्वारा लाए गए कई अन्य अवशेष भी अलग अलग ताबूतों में रखे गए हैं। ध्यान केंद्र nalanda विश्वविद्यालय मठों की योजना पर आधारित है। विश्व कप 2023 के उनतीसवें मैच में भारत का सामना आज होगा इंग्लैंड से। आज यानी कि 29 अक्टूबर को दोपहर दो बजे से लखनऊ के इकाना स्टेडियम में भारत और इंग्लैंड के बीच विश्व कप 2023 का उनतीसवां मुकाबला होने वाला है। बता दें कि अब तक भारतीय टीम विश्व कप 2023 में खेले गए अपने सारे मैचों में जीत हासिल करते हुए पॉइंट्स टेबल पर दूसरे स्थान पर बना हुआ है। तो वहीं इंग्लैंड अब तक केवल एक मैच ही जीत सकी है और पॉइंट्स टेबल पर नौवें स्थान पर है। ऐसे में आज का यह मैच इंग्लैंड के लिए काफी अहम होने वाला है। तो वहीं भारतीय टीम इस मैच को जीतकर अपनी स्थिति और भी मजबूत करना चाहेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब तक वनडे में दोनों टीमों के बीच कुल 106 मैच खेले गए हैं, जिसमें से संतावन मैच में भारतीय टीम को जीत मिली है, तो वहीं चौवालीस मैच इंग्लैंड की टीम जीतने में सफल रही है। तीन मैचों का कोई परिणाम नहीं निकल पाया, दो मैच टाई रहे हैं। इसके अलावा वर्ल्ड कप में दोनों टीमों के बीच कुल आठ मैच हुए हैं, जिसमें चार मैचों में भारत को जीत मिली है, तो वहीं इंग्लैंड को तीन मैचों में जीत मिली है और एक मैच टाई रहा। बिहार में घट गए छह लाख वोटर, जेंडर रेशियो सुधार। बीते शनिवार को बिहार के सभी दो विधानसभा क्षेत्रों में मतदाता सूची का प्रारूप प्रकाशन किया गया। बता दें कि राज्य में वर्तमान में सात करोड़ बावन लाख तेईस हजार नौ सौ बिरासी मतदाता है। ऐसे में जब भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा 1 जनवरी 2023 के आधार पर जारी अंतिम मतदाता सूची की तुलना में शुक्रवार को प्रकाशित की गई मतदाता सूची से की गई तो उसमें पाया गया कि दस लाख सड़सठ हजार तीन सौ छिहत्तर मतदाताओं का नाम मतदाता सूची से हटा दिया गया है। वहीं इस दौरान चार लाख सत्तर हजार पाँच सौ बिरानवे नए मतदाताओं को शामिल किया गया है। इसके अलावा घर घर सर्वेक्षण के बाद तीन लाख अड़तीस हजार निन्यानवे पुरुष मतदाता और दो लाख इक्यावन हजार छह सौ तेरह महिला मतदाता एवं एक सौ बारह थर्ड जेंडर मतदाता की संख्या में कमी आई है। बता दें कि प्रारूप मतदाता सूची में 18 से 19 वर्ष के मतदाताओं की संख्या एक लाख सैतालीस हजार बासठ हुई है। मालूम हो कि प्रारूप मतदाता सूची के अनुसार मतदाता लिंगानुपात में वृद्धि आई है। एक हजार पुरुष मतदाताओं पर 905 से बढ़कर 907 हो गई है। वहीं सर्विस वोटरों की संख्या एक लाख छियासठ हजार नौ सौ संतानवे हो गई है। थर्ड जेंडर मतदाता की संख्या दो हजार तीन सौ छह है।
दो दिवसीय वेब मीडिया समिट 2023 का हुआ शुभारंभ। बीते दिन शनिवार को web journalist association of India का दो दिवसीय वेब मीडिया समिट 2023 का शुभारंभ किया गया। बता दें कि यह कार्यक्रम patna स्थित पनास बैंक्वेट सगुना मोड़ में आयोजित किया गया। वेब मीडिया समिट 2023 का विधिवत उद्घाटन बिहार के सूचना एवं जनसंपर्क मंत्री संजय झा और मीडिया जगत के दिग्गजों professor doctor Sanjay Dwivedi, IMC के पूर्व महानिदेशक ब्रजेश कुमार सिंह समेत कई दिग्गजों के द्वारा संयुक्त रूप से किया गया। मालूम हो कि वेब मीडिया समिट 2023 के द्वितीय सत्र में वेब मीडिया दशा, दिशा और भविष्य विषय पर विमर्श में मीडिया दिग्गज जो ने विचार रखे। इस दौरान बिहार के सूचना एवं जनसंपर्क मंत्री संजय झा ने वेब मीडिया समिट 2023 के उद्घाटन सत्र को संबोधित करते हुए कहा कि आज ग्रामीण लोग वेब मीडिया के सबसे बड़े कंज्यूमर हैं। उनका भरोसा वेब मीडिया पर बना रहे, यह ध्यान रखे जाने की जरूरत है। समिट में मुख्य अतिथि व विशिष्ट अतिथियों का अंग वस्त्र व प्रतीक चिन्ह देकर सम्मानित किया गया। समिट में देश भर से आए वेब मीडिया से जुड़े संपादक, रिपोर्टर, संचालक मौजूद रहे। बिहार में अपराधियों की जिलावार कुंडली होगी तैयार। राज्य में संगठित अपराध और इसे अंजाम देने वालों को सफाया किया जा सके, इसके लिए एसटीएफ यानी कि स्पेशल टास्क फोर्स के द्वारा जिलावार तरीके से अपराधियों की कुंडली तैयार की जाएगी, जिसमें अपराधी से जुड़ी सारी जानकारी शामिल होगी। बता दें कि अपराध को नियंत्रण में रखने के लिए एसटीएफ में एसटीएडब्ल्यू बनाया जा रहा, जो जल्द ही पूरी तरीके से सक्रिय हो जाएगा। बता दें कि ये विंग मुख्य कार्य जिला और क्षेत्रवार सभी तरह की आपराधिक घटनाओं का अध्ययन करेगा और साथ ही इन घटनाओं को अंजाम देने वाले अपराधियों की पहचान कर इनकी सूची तैयार करेगा और फिर इन अपराधियों के लिए रणनीति बनाकर इनकी गिरफ्तारी करेगी। बता दें कि इनके द्वारा उन अपराधियों की सूची अलग से तैयार की जाएगी जो जेल से छूटने के बाद फिर से अपराध में संलिप्त होते हैं। मालूम हो कि एसटीएडब्ल्यू टीम में दो दर्जन पुलिसकर्मी रहेंगे, जिसमें सिपाही से लेकर डीएसपी तक के अधिकारी मौजूद होंगे। इनका समन्वय खुफिया इकाई के साथ भी होगा। बिहार के दो खिलाड़ी ताइक्वांडो में करेंगे राज्य का प्रतिनिधित्व। गोवा में चल रहे सैंतीसवें नेशनल गेम्स में ताइक्वांडो स्पर्धा में बिहार के दो खिलाड़ी राज्य का प्रतिनिधित्व करने वाले हैं, जिसमें बेगूसराय की श्रेया रानी अंडर बासठ किलोग्राम भार वर्ग और patna के विवेक प्रकाश सत्तासी किलोग्राम अधिक भार वर्ग में बिहार का प्रतिनिधित्व करेंगे। बता दें कि ताइक्वांडो स्पर्धा की शुरुआत गोवा के पोंडा स्थित मल्टीपर्पज इंडोर स्टेडियम में इकतीस अक्टूबर से होने वाली है, जो कि तीन नवंबर तक चलेगी। ऐसे में गोवा के लिए रवाना होने के दौरान खिलाड़ियों को सभी लोगों के द्वारा बधाई दिया गया। मालूम हो कि सैंतीसवें नेशनल गेम्स में बिहार का प्रतिनिधित्व करने के लिए श्रेया रानी का चयन गुवाहाटी में आयोजित उनतालीसवीं सीनियर राष्ट्रीय प्रतियोगिता में कांस्य पदक जीतने के बाद किया गया। वहीं विवेक प्रकाश का चयन उनके उत्कृष्ट प्रदर्शन के आधार पर किया गया है।
उत्तर और दक्षिण बिहार को जोड़ने वाले राजेंद्र सेतु पर बंद रहेगा सड़क मार्ग। गंगा नदी पर बने पहले रेल सह सड़क पुल कहे जाने वाले राजेंद्र सेतु पर चल रहे मरम्मती कार्य को लेकर पुल पर सड़क मार्ग से वाहनों के परिचालन पर 30 अक्टूबर रात 10 बजे से 31 अक्टूबर की सुबह 6 बजे तक पूरी तरीके से रोक लगने वाली है। बता दें कि इस बात की जानकारी पुल के मरम्मत कार्य में जुटे एसपी सिंगला एजेंसी के द्वारा दी गई है। हालांकि कंपनी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस दौरान आपातकालीन सेवा चालू रहेगी। दरअसल आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राजेंद्र सेतु पर स्लैब की कंक्रीट के कार्य को लेकर ब्लॉक किया जा रहा। ऐसे में इस दौरान वहां ढुलाई कार्य होगा। वहीं बाद में पुल पर तय निर्धारित समय अवधि में वाहन परिचालन सुचारू हो जाएगा। बता दें कि इसी साल मार्च महीने से पुल पर मरम्मती कार्य शुरू हुआ था, जिस वजह से रात 12 बजे से सुबह 4 बजे तक पुल पर वाहन के आवागमन पर रोक लगी होती थी। राज्य के 117 नहरों का होगा जीर्णोद्धार और 16 का होगा विस्तार। राज्य के हर खेत तक पानी पहुंचाया जा सके, इसको लेकर राज्य सरकार की ओर से अलग अलग परियोजनाएं विकसित की जाएंगी, जिसे चतुर्थ कृषि रोड मैप के तहत अगले दो वर्षों तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। बता दें कि राज्य के हर खेत तक पानी पहुंचाने के लिए अंठानवे करोड़ बिरानवे लाख रुपए की लागत से 117 नहरों को जीर्णोद्धार किया जाएगा और साथ ही 36 करोड़ छियालीस लाख रुपए की लागत से 16 नहरों का विस्तार भी किया जाएगा। इसके अलावा 845 वियर चेक डैम भी बनाए जा रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, कुल 1127 परियोजनाओं के जरिए एक लाख तीस हजार हेक्टेयर असिंचित क्षेत्रों के खेतों तक पानी पहुंचाया जाएगा। इस पर राज्य सरकार की ओर से 700 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। वहीं इन सब के अलावा असिंचित क्षेत्र के खेतों में एक सौ उनचास फील्ड चैनलों का भी निर्माण किया जाएगा, जिस पर कुल बत्तीस करोड़ पचहत्तर लाख रुपए खर्च होंगे। मात्र दस रुपए में प्राप्त कर पौधारोपण करें और हरित आवरण बढ़ाएं। बिहार सरकार के सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के स्थानीय पौधशाला से फलदार, फूलदार, इमारती लकड़ी और औषधीय पौधे मात्र दस रुपए में पौधा प्राप्त कर पौधारोपण करें और हरित आवरण को बढ़ाने में अपनी सहभागिता दे। बता दें कि वन विभाग के पौधशाला में इमारती लकड़ी के शीशम, सागवान, महोगनी, छतवन और ग्रीन सेमल के पौधे मिलेंगे। तो, तो वहीं फूलदार पौधों में जरफूल, गुलमोहर, पेल्टोफॉर्म, जरकंदा, फलदार पौधे में जामुन, अमरूद, आम, बीजू, आंवला, बेल और औषधीय पौधे में हर्रे, बहेड़ा, पीपल, पाकड़, बरगद, अर्जुन और नीम के पौधे मिलेंगे। पटना वन प्रमंडल के पौधशाला के विस्तृत जानकारी के लिए पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग जे चार जी आठ प्लस जी डब्ल्यू जी वन विभाग रोड, नेहरू नगर, पाटलिपुत्र कॉलोनी, पटना, बिहार से संपर्क करें। मतदाता सूची या मतदाता पहचान पत्र में हुई गड़बड़ी को लेकर आज यहां करें संपर्क। अगर आप भी मतदाता सूची या मतदाता पहचान पत्र में हुई किसी प्रकार की गड़बड़ी को लेकर परेशान हैं तो आप भारत निर्वाचन आयोग की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ ही आज सभी मतदान केंद्रों पर लोगों की सुविधा के लिए बीएलओ को तैनात किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि नए मतदाताओं को पंजीकरण कराने के लिए भारत निर्वाचन आयोग की ओर से चार तिथियां एक जनवरी, एक अप्रैल, एक जुलाई और एक अक्टूबर निर्धारित की गई है। वहीं मतदाता सूची या मतदाता पहचान पत्र में किसी प्रकार के सुधार के लिए भी भारत निर्वाचन आयोग की ओर से चार तिथियां 28 अक्टूबर, 29 अक्टूबर, 25 नवंबर और 26 नवंबर निर्धारित की गई है। ऐसे में इस तारीख को आप निकटवर्ती मतदान केंद्र पर बीएलओ को दावा आपत्ति दे सकते हैं। Bihari birthday स्पेशल में आज हम बात करेंगे Malay Roy Choudhury के बारे में। Malay Roy Choudhury का जन्म आज ही के दिन उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ था। यह बांग्ला साहित्य के प्रख्यात कवि एवं आलोचक हैं। वे साठ के दशक के साहित्य आंदोलन भूखी पीढ़ी के जन्मदाता माने जाते हैं। इस आंदोलन ने बांग्ला साहित्य को एक नई दिशा दी और पूरे भारत में उथल पुथल मचाई। आंदोलन के सिलसिले में मलय को उन्हें कविता लिखने के कारण कारावास का दंड मिला था। वे अब तक सत्तर से ज्यादा कविता ग्रंथ, नाटक, उपन्यास एवं अनुवाद के पुस्तक लिख चुके हैं। साठ के दशक में जो बदलाव बांग्ला कविता में आए उनमें एक बड़ा योगदान Malay Roy Choudhury का कहा है। उनके काव्य ग्रंथों में ख्याति प्राप्त में धार वातानुकूल घुनघुर दो हज़ार तीन में उन्हें अनुवाद के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया था। चित्र परिचालक श्रीजित मुखर्जी बाईसे श्राबोन नाम से एक फिल्म बनाई है जिसमें कवि Malay Roy Choudhury को चित्रित किया गया है। मलय के चरित्र में अभिनय किया है जाने माने परिचालक गौतम घोष। रॉय चौधरी की कविता स्टार्क इलेक्ट्रिक जीसस पर आधारित दो हज़ार चौदह की फिल्म का निर्देशन मृगांक शेखर गांगुली और हयास तन्मय ने किया था। यह पंद्रह देशों के बीस अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोहों में एक आधिकारिक चयन था। फिल्म ने पोलैंड में सर्वश्रेष्ठ वीडियो आर्ट, स्पेन में मोस्ट प्रॉमिसिंग वीडियो आर्टिस्ट और सर्बिया में सर्वश्रेष्ठ फैंटेसी फिल्म का पुरस्कार जीता। ऑल्टो कार से सैकड़ों लीटर शराब जब्त। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इन मामलों में कोई खास कमी देखने को नहीं मिल रही। बता दें कि ताजा मामला मोतिहारी के चकिया के स्वंगिया गांव के पास का है, जहां मोतिहारी डीएम और उत्पाद अधीक्षक के निर्देश पर उत्पाद पुलिस के द्वारा एक ऑल्टो कार से तीन सौ पंचानवे बोतल विदेशी शराब बरामद किया गया है। पुलिस के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस कार पर सचिव राष्ट्रीय जनता दल पूर्वी चंपारण मोतिहारी और राजद का झंडा भी लगा हुआ है। ऐसे में फिलहाल पुलिस के द्वारा गाड़ी को जब्त कर गाड़ी मालिक व तस्कर के सत्यापन में जुटी है। वहीं पुलिस के द्वारा कहा गया कि गाड़ी सत्यापन के बाद ही स्पष्ट हो पाएगा कि गाड़ी किसकी है। मेधा छात्रवृत्ति के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख नजदीक। राष्ट्रीय आय संवेदा छात्रवृत्ति योजना अपरिक्ष के लिए राज्य भर में कुल छियालीस हजार तीन सौ दो विद्यार्थी पंजीकृत हैं, लेकिन अब तक मात्र ग्यारह हजार सात सौ अट्ठासी विद्यार्थियों के द्वारा ही आवेदन किया गया है। इनमें भी दस हजार आठ सौ बेरासी आवेदन डीईओ के अप्रूवल नहीं होने से लंबित है, यानी कि मात्र आठ सौ संतानवे आवेदन ही अंतिम रूप से सत्यापित हो पाए हैं। ऐसे में इस लापरवाही को लेकर एससीईआरटी की रिपोर्ट पर शिक्षा विभाग के द्वारा सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र लिखकर इसे गंभीरता से लेने को कहा गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस छात्रवृत्ति की परीक्षा सात जनवरी दो हज़ार चौबीस को आयोजित की जाएगी। बता दें कि इसमें चयनित छात्र छात्राओं को नौवीं से बारहवीं तक सालाना बारह हजार छात्रवृत्ति के तौर पर दिए जाते हैं, जिसमें बिहार के लिए पाँच हजार चार छात्रों का कोटा है। इस बारे में एससीईआरटी निदेशक सज्जन आर के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि 3 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। पछुआ हवा के कारण तापमान में आई कमी। बिहार में इन दिनों मौसम का मिजाज पूरी तरह से बदल रहा है। बदलते हालात के बीच में दोपहर में लोगों को तेज गर्मी का एहसास हो रहा, तो वहीं सुबह शाम लोगों को ठंड सताने लगी है। बिहार में इन दिनों मौसम का मिजाज शुष्क बना हुआ है। विभाग की माने तो प्रदेश में इस तरह की स्थिति अभी आगे भी बनी रहेगी। मौसम में बदलाव के कारण दिन और शाम के तापमान में काफी अंतर देखने को मिल रहा। दिन में तेज धूप के कारण लोगों को एक तरफ जहां पसीना चल रहा, तो वहीं सुबह और शाम में लोगों को हल्की सिहरन का एहसास होने लगा है। खासकर ग्रामीण इलाकों में इन दिनों वातावरण पूरी तरह से साफ है। हालांकि शहरी इलाकों में शाम में ज्यादा सर्दी का एहसास हो रहा। पटना मौसम केंद्र की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार उच्चतम तापमान और न्यूनतम तापमान में गिरावट देखी जा रही है। दिन प्रतिदिन इसमें और भी गिरावट आने की संभावना है। बिहार फाउंडेशन ने की ऑस्कर नामांकित चंपारण मटन फिल्म की स्क्रीनिंग। बीते दिन बिहार फाउंडेशन के द्वारा दिल्ली में ऑस्कर के सेमीफाइनल में पहुंची और बीजिंग फिल्म फेस्टिवल में दिखाई जाने वाली बिहार के लाल रंजन कुमार द्वारा बनाई गई यह short documentary film Champaran mutton की स्क्रीनिंग नई दिल्ली फिल्म फाउंडेशन और बिहार से बाय द पनास के सहयोग से आयोजित की गई। इस दौरान इस फिल्म को लेकर बिहार ब्रांड के निर्माण में सिनेमा की मुख्य भूमिका विषय पर एक अपील डिस्कशन भी आयोजित की गई। बता दें कि इस कार्यक्रम में फिल्म के निर्माता फलक खान और निर्देशक रंजन कुमार समेत कई विशिष्ट व्यक्तियों ने भाग लिया। इस कार्यक्रम में चंपारण मटन के मुख्य अभिनेता चंदन रॉय व्यस्त होने के कारण शामिल नहीं हो पाए थे, लेकिन उन्होंने अपनी शुभकामनाएं साझा की और कहा कि इस फिल्म में बिहार के बढ़ते प्रभाव को प्रदर्शित किया गया है। गूगल पे अब छोटे व्यापारियों को देगा लोन। भारत में यूपीआई पेमेंट के लिए गूगल पे को करीब 100 करोड़ से ज्यादा लोगों के द्वारा डाउनलोड किया गया है। इसी को देखते हुए अब गूगल पे के द्वारा एक बड़ा कदम उठाया गया है, जिसके तहत गूगल के द्वारा छोटे व्यापारियों के लिए गूगल पेमेंट लोन की सुविधा दी जा रही है। बता दें कि गूगल पे लोन से छोटे व्यापारी पंद्रह हजार रुपए से लेकर एक लाख रुपए तक का ऋण आसानी से सीधे अपने खाते में पा सकते हैं। मालूम हो कि इस लोन को चुकाने के लिए व्यापारियों को सात दिन से लेकर बारह महीनों तक का वक्त मिलता है। हालांकि इस लोन को लेने के लिए व्यापारी के पास गूगल पे का बिजनेस ऐप होना अनिवार्य है। बता दें गूगल पे ने इस ऋण को उपलब्ध करवाने के लिए डीएमआई फाइनेंस के साथ पार्टनरशिप किया है। इसके साथ ही व्यापारियों को बड़ी सहूलियत देने के लिए ई पे लेटर के साथ पार्टनरशिप करते हुए क्रेडिट लाइन इनेबल ऋण की भी सुविधा शुरू की है। बता दें कि गूगल पे किस लोन को एक सौ ग्यारह रुपए की न्यूनतम मासिक किस्त पर चुकाया जा सकता है। मानदेय पर स्कूलों में रखे जाएंगे रात्रि प्रहरी। राज्य के वैसे स्कूल जहां कंप्यूटर की पढ़ाई के लिए आईसीटी लैब स्थापित किए जा रहे हैं, वहां मासिक मानदेय पर निजी एजेंसी के माध्यम से रात्रि प्रहरी रखे जाएंगे ताकि कंप्यूटर और इससे संबंधित सामानों की सुरक्षा हो सके। बता दें कि इस संबंध में एजेंसी के इकरारनामा करने का निर्देश जिला शिक्षा पदाधिकारियों को दे दिया गया है। मालूम हो किसी प्रकार निजी एजेंसियों के माध्यम से स्कूलों में शौचालय की नियमित साफ सफाई को लेकर भी उनके साथ इकरारनामा करना है। इसके लिए भी राशि तय कर दी गई है, जिसके तहत माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में सफाई करने वाले कर्मियों को प्रतिदिन सौ रुपए प्रति शौचालय दिए जाएंगे, तो वहीं प्रारंभिक स्कूलों में सफाई करने वाले कर्मियों को पचास रुपए प्रति शौचालय दिए जाएंगे। इसको लेकर शिक्षा विभाग के निदेशक सुबोध कुमार के द्वारा जिला शिक्षा पदाधिकारियों को सूचीबद्ध एजेंसियों के साथ इकरारनामा करने को कहा गया है। CM Nitish के वाराणसी से चुनाव लड़ने पर यूपी के जेडीयू नेताओं का बयान। इन दिनों बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के उत्तर प्रदेश से चुनाव लड़ने की चर्चा तेज है। वहीं अब नीतीश कुमार को यूपी से चुनाव लड़ने का बाकायदा न्योता भी मिल चुका है। बता दें कि यूपी जदयू के प्रदेश अध्यक्ष सत्येंद्र पटेल के द्वारा बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात करने के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए CM Nitish के यूपी से चुनाव लड़ने पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा गया कि अगर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार वाराणसी से चुनाव लड़ेंगे तो नरेंद्र मोदी वाराणसी से नामांकन नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि अगर नीतीश कुमार वहां से किसी लोकसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे तो वह इंडिया गठबंधन के उम्मीदवार होंगे और इंडिया गठबंधन में शामिल सभी दलों का उन्हें समर्थन हासिल होगा। बता दें कि चुनाव लड़ने को लेकर मुख्यमंत्री के द्वारा अब तक कुछ नहीं कहा गया है। हालांकि उन्होंने जेडीयू कार्यकर्ताओं का आग्रह पत्र स्वीकार कर लिया है। सफल शिक्षक अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिए जाने पर गिरिराज सिंह का बयान। बीते दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा पूरे देश भर में इक्यावन हजार अभ्यर्थियों को रोजगार मेला के तहत नौकरी पाए गए अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र बांटा गया। इसको लेकर बिहार की राजधानी patna में भी एक कार्यक्रम आयोजित किया गया था, जिसमें कुल एक सौ तैंतीस अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया गया। ऐसे में patna में आयोजित किए गए इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह मौजूद रहे। इस दौरान उन्होंने दो नवंबर को गांधी मैदान में CM Nitish के द्वारा सफल शिक्षक अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र बांटने को लेकर सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि बिहार में चाचा भतीजे की सरकार चल रही है। लालू नीतीश और भतीजा तीनों की मिली भगत से यह सरकार चल रही। उन्होंने कहा कि बिहार सरकार है, यहाँ कुछ भी हो सकता है। चाचा भतीजे का सरकार हो और कोई गड़बड़ी न हो, ये संभव ही नहीं। इनका कोई भी कार्यक्रम सफल नहीं होता। उन्होंने कहा कि परीक्षा में पारदर्शिता का अभाव है। लालू यादव का केंद्र सरकार पर बड़ा हमला। गाजा के युद्ध विराम के मूल प्रस्ताव पर भारत के तटस्थ रहने को लेकर बिहार में बयानबाजी का दौर शुरू हो गया है। इसी कड़ी में अब राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के द्वारा भी केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला गया। बता दें कि लालू प्रसाद यादव के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर केंद्र सरकार पर हमला बोला गया है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि यह पहली बार है जब भारत ने मानवता, युद्ध विराम और विश्व शांति के विषय पर सबसे आगे रहने के बजाय ढुलमुल रवैया अपनाया। केंद्र सरकार भारत की विदेश नीति के साथ खिलवाड़ बंद करे। मानवाधिकारों के प्रति संवेदनशील नीति हमारी विदेश नीति का ध्वज होना चाहिए। वहीं लालू यादव के द्वारा किए गए इस पोस्ट पर लोगों के द्वारा तरह तरह की प्रतिक्रियाएं दी जा रही हैं।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। बंगाल में ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ इक्यावन में हुई। पूर्व राष्ट्रपति जाकिर हुसैन के प्रयासों से जामिया मिलिया इस्लामिया की स्थापना 1920 में की गई। उड़ीसा में उन्नीस सौ निन्यानवे को विध्वंसकारी समुद्री तूफान आया। पाकिस्तान में कट्टरपंथी कबालियों ने 2001 में पाक अधिकृत कश्मीर के चिलास कस्बे की हवाई पट्टी, जेल और पेट्रोल पंपों पर कब्जा किया। आयल फॉर फूड प्रोग्राम विषयक वोल्कर रिपोर्ट में 2005 को भारत के विदेश मंत्री नटवर सिंह पर उंगली उठाई गई। मुक्केबाजी में भारत को पहला ओलंपिक पदक दिलाने मुक्केबाजी में भारत को पहला ओलंपिक पदक दिलाने वाले बॉक्सर विजेंद्र सिंह का जन्म उन्नीस सौ पचासी में हुआ। पहली लोकसभा के सदस्य सैयद मोहम्मद अहमद काजमी का निधन उन्नीस सौ उनसठ में हुआ था। समाज सुधारक, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी तथा भारतीय हस्तकला के क्षेत्र में नवजागरण लाने वाली गांधीवादी महिला कमला देवी चट्टोपाध्याय का निधन उन्नीस सौ अट्ठासी में हुआ था। आज के दिन को जागतिक इंटरनेट दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे मेगा वर्चुअल जॉब फेयर के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे मेगा वर्चुअल जॉब फेयर के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि मेगा वर्चुअल जॉब फेयर में भाग लेने के लिए व्यक्तियों को आमंत्रित करना। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि वेबसाइट फर्जी है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ऐसी कोई वेबसाइट नहीं रखता। अधिक जानकारी के लिए आधिकारिक website H T T P colon slash slash education dot G O V dot in पर जाएं। व्हाट्सएप चैनल के क्रिएटर्स के लिए कंपनी ला रही एक और अपडेट। व्हाट्सएप जल्द ही चैनल ओनर्स के लिए चैनल के अंदर मैसेज रिएक्शन फिल्टर देने वाला है। बता दें कि इसकी मदद से क्रिएटर्स मैसेज पर आए रिएक्शन को ऑल और कॉन्टैक्ट के बीच फिल्टर कर पाएंगे, यानी क्रिएटर्स से ये जान पाएंगे कि उनकी पोस्ट पर कॉन्टैक्ट में मौजूद के लोगों ने क्या रिप्लाई किया है। फिलहाल चैनल में फॉलोअर्स केवल इमोजी के माध्यम से अपना रिएक्शन दे सकते हैं। इस अपडेट की जानकारी व्हाट्सएप के डेवलपमेंट पर नजर बनाए रखने वाली वेबसाइट डब्ल्यू ए बीटा इन्फो ने शेयर की है। फिलहाल ये अपडेट कुछ एंड्रॉइड बीटा टेस्टर्स के पास उपलब्ध है। आने वाले समय में कंपनी इसे सभी के लिए रोल आउट कर सकती है। अगर आप व्हाट्सएप के तमाम नए फीचर्स सबसे पहले पाना चाहते हैं तो कंपनी के बीटा प्रोग्राम के लिए एनरोल कर सकते हैं। मालूम हो कि इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल ओनर्स को वॉइस नोट शेयर करने की भी सुविधा देने वाली है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में भारतीय निर्वाचन आयोग ने किस भारतीय अभिनेता को अपना नेशनल आइकन बनाया है? Option A Amitabh Bachchan, option B Rajkummar Rao, option C Salman Khan, option D Aamir Khan. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी राजकुमार राव। अगला सवाल, हाल ही में प्रदूषण से निजात पाने के लिए किस केंद्र शासित प्रदेश में रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ अभियान शुरू किया है? Option A Jammu Kashmir, option B Delhi, option C Ladakh, option D Karnataka.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी दिल्ली। अगला सवाल, बिहार के madhubani जिला से किस देश के रेलवे लिंक के बीच पहली ट्रेन का सफल परिचालन किया गया? Option A Nepal, option B Bhutan, option C Bangladesh, option D चीन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए नेपाल। अगला सवाल, बिहार को जीतने वाला प्रथम मुस्लिम शासक कौन था? Option A Qutubuddin Aibak, option B Mohammad Shah, option C Bakhtiyar Khilji, option D Mahmud Ghaznavi. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बख्तियार खिलजी। अगला सवाल, मैथिली भाषा को भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में किस वर्ष सम्मिलित किया गया? Option A 2001, option B 2002, option C 2003, option D 2004। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 2003। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, रामनवी मांझी, कस्तूरी शर्मा, मोहम्मद फहीम, यदुवंशी मनीष पाल, विवेक मिश्रा, राजीव कुमार, प्रहलाद कुमार, संजीत कुमार, विनय राज, मंटू कुमार, अतीक खान, सदुल्लाह पलवी, विकी कुमार, विकास दास। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आज भारत और इंग्लैंड के बीच होने वाले मैच में आपके अनुसार किस टीम का पलड़ा भारी है और क्यों? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।